नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। सुशांत सिंह राजपूत मामले में सीबीआई ने आज तीसरे दिन Rhea Chakraborty से पूछताछ की और उसके बाद हम आपको बता रहे हैं किस तरीके से Rhea Chakraborty सीबीआई पर चिल्लाने लगी। उलझ गए Rhea Chakraborty जिस तरीके से सीबीआई ने सवाल पूछे, और इंसान तभी अपना आपा खोता है जब वो पूरी तरीके से फंस चुका होता है, और जिसके बाद सीबीआई को महिला पुलिसकर्मी को वहां पर बुलाना पड़ा। और इससे ये साफ होता है कि Rhea Chakraborty से जो सीबीआई सवाल पूछ रही है उसमें वो पूरी तरीके से घिर गई और इसीलिए उन्होंने सीबीआई पर चिल्लाकर अपना गुस्सा दिखाया। इससे पहले अगर बात करें तो पहले दिन जो Rhea Chakraborty से पूछताछ हुई थी उसमें 10 घंटे सीबीआई ने पूछताछ Rhea Chakraborty से किया था। दूसरे दिन 7 घंटे Rhea Chakraborty से पूछताछ की गई थी, लेकिन Rhea Chakraborty ने जो उनसे सवाल पूछे जा रहे थे उन सवालों के वो जवाब सही ढंग से यानी कि संतोषजनक बयान वो नहीं दे रही थी, जिसके बाद सीबीआई ने आज पूछताछ की। और आज सीबीआई ने जब पूछताछ के लिए Rhea Chakraborty को बुलाया उस वक्त Rhea Chakraborty काले कपड़ों में पहुंची और कल भी वो काले कपड़े में गई थी। और जिस तरीके से कल उन्होंने दिखाया था कि वो कॉपरेट नहीं कर रहे हैं, यहां तक कि ये भी खबरें आ रही थी कि Rhea Chakraborty सीबीआई के सामने जो व्यवहार है उनका वो अच्छा नहीं है। आज अब सामने ये आ रहा है कि Rhea Chakraborty सीबीआई ऑफिसरों से वो उलझ गई थी, जिसके बाद उनको महिला पुलिसकर्मी को बुलाना पड़ा। और Rhea Chakraborty जो सीबीआई से कॉपरेट नहीं कर रही हैं, इससे पहले Rhea Chakraborty और उनके वकील ये दावा कर रहे थे कि Rhea Chakraborty सीबीआई के सवालों के जवाब देने के लिए तैयार हैं, वो सीबीआई के साथ कॉपरेट करेंगी। लेकिन यहां पर Rhea Chakraborty से जब सवाल पूछे जा रहे हैं और किस तरीके से वो अपना आपा खो रही है, तो Rhea Chakraborty को ये लग रहा था जिस तरीके से राजदीप सरदेसाई ने उनसे सवाल पूछे हैं वैसे ही सवाल सीबीआई पूछेगी, क्योंकि आज तक और राजदीप सरदेसाई भी ये दावा कर रहे थे कि जो सीबीआई सवाल पूछेगी वही हम आपसे सवाल पूछ रहे हैं। और यहाँ पर जब सीबीआई ने ढंग से सही सवाल Rhea Chakraborty से पूछे तो Rhea Chakraborty ने अपना आपा खो दिया। यहां तक कि चिल्लाने से लेकर किस तरीके से Rhea Chakraborty के माथे पर पसीना आ गया और उसके बाद अपने आप को फंसता देख वो वहां पर चिल्लाने लगी। और जिस तरीके से सीबीआई पूछताछ कर रही है, 25 घंटे पूछताछ हो चुकी है Rhea Chakraborty से अब तक तीसरे दिन तक, और उसमें 100 से ज्यादा सवाल Rhea Chakraborty से पूछे गए हैं और उसमें Rhea Chakraborty सवालों का जवाब नहीं दे पा रही हैं और किस तरीके से वो सीबीआई पर ही चिल्ला रही हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि जिस तरीके से इस पूरे मामले में बड़े-बड़े खुलासे हो रहे हैं, चाहे वो सिद्धार्थ पिठानी को लेकर या फिर गौरव आर्य, आपको याद होगा जो Rhea Chakraborty की जो ड्रग्स चैट सामने आई थी उसमें 2017 में जिनसे Rhea Chakraborty के ड्रग्स चैट थे उसमें Rhea Chakraborty जो हाई ड्रग्स की बात कर रही थी कि जो ज्यादा वो चैट गौरव आर्या से थी, और उसके बाद अब सीबीआई गौरव आर्या से भी पूछताछ करेगी। यहां पर अगर देखें तो सिद्धार्थ पिठानी जो इतने दिन से ये बचाने की कोशिश कर रहे थे Rhea Chakraborty को और पूरे मामले में वो कुछ भी बताने से कतर रहे थे। अब उन्होंने भी सीबीआई के सामने मुंह खोल दिया है। सिद्धार्थ पिठानी ने बताया कि Rhea Chakraborty को किस तरीके से ड्रग्स मिलता था और उसके बाद अब उन्होंने ये भी बताया कि Rhea Chakraborty के साथ गौरव आर्या की जो चैट है उसके खुलासे के बाद अब गौरव आर्या से पूछताछ होगी तो और भी बड़े खुलासे होंगे। लेकिन अभी तक जो उन्होंने बताया कि जो स्टाफ Rhea Chakraborty ने खुद रखे थे, क्योंकि लगातार हम आपको बता रहे हैं कि Rhea Chakraborty ने पूरी तरीके से सुशांत सिंह राजपूत पर कंट्रोल कर लिया था और यहां तक कि उनके अकाउंटेंट से लेकर सभी जो स्टाफ थे उन पर भी उन्होंने फेरबदल की थी, सिर्फ और सिर्फ अपनी पकड़ बनाने के लिए उनसे। और यहां पर यह भी सवाल खड़ा होता है कि सिद्धार्थ पिठानी और Rhea Chakraborty जो ये कह रहे थे कि वो आपस में नहीं जानते, जबकि Rhea Chakraborty ने इंटरव्यू में भी ये बताया कि वो सुशांत सिंह राजपूत के लाइफ में आने के बाद सिद्धार्थ पिठानी को जानती थी और वो भी सुशांत सिंह राजपूत के जरिए। लेकिन सुशांत सिंह राजपूत से ज्यादा अगर सिद्धार्थ पिठानी को कोई प्यारा था तो वो Rhea Chakraborty थी। आखिर क्या ऐसी चीजें थी कि Rhea Chakraborty और सिद्धार्थ पिठानी के बीच इतनी नजदीकियां थी? क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत के मौत के बाद भी सिद्धार्थ पिठानी के वो संपर्क में थी, घर से जाने के बाद भी वो सिद्धार्थ पिठानी और Rhea Chakraborty आपस में उनके उस वक्त भी संपर्क थे। यानी कि जो हार्ड डिस्क की बात सामने आ रही है और सिद्धार्थ पिठानी ये कह रहे हैं कि सुशांत सिंह राजपूत के कहने पर उन्होंने डाटा डिलीट किया है, लेकिन अब ये बड़ा खुलासा हो रहा है कि वो डाटा उन्होंने Rhea Chakraborty के कहने पर ही डिलीट किया है। अब जो सीबीआई सवाल पूछ रही है इसको लेकर कि Rhea Chakraborty जो उनके लाइफ में थी, 8 जून को उन्होंने घर छोड़ा, जब उन्हें पता था कि उनकी मानसिक स्थिति अच्छी नहीं है तो वापस उन्होंने अ, उनकी स्थिति जानने के लिए कॉल क्यों नहीं किया? अगर वो उनकी पत्नी की तरह से रहती थी तो उनको सब चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए था और पता था तो उन्होंने किसी और को क्यों नहीं बताया? अब इन सब सवालों को सुनकर Rhea Chakraborty सीबीआई पर ही चिल्लाने लगी, यहाँ तक कि वो कॉपरेट भी नहीं कर रही और किस तरीके से जो उनका व्यवहार है वो बदतमीजी भरा व्यवहार था और इसीलिए उनके व्यवहार को देखते ही 8 महिला पुलिसकर्मियों को बुलाना पड़ा। और वहीं पर अगर बात करें तो Rhea Chakraborty को जिस तरीके से सुरक्षा दी गई है, Maharashtra सरकार ने Rhea Chakraborty को सुरक्षा दी है। अब ये दिखाई दे रहा है कि Maharashtra सरकार इतना मेहरबान क्यों है Rhea Chakraborty पर, क्योंकि Rhea Chakraborty ने जैसे ही अपने लिए सुरक्षा मांगी तुरंत Maharashtra सरकार ने Rhea Chakraborty को सुरक्षा दे दी। वहीं पर Kangana Ranaut को लेकर जिस तरीके से लोग उनको उनकी सुरक्षा की बात कर रहे थे, वो अभी Kangana Ranaut इसीलिए Mumbai नहीं आ रही क्योंकि उनको पता है कि जिस तरीके से उन्होंने बड़े-बड़े खुलासे किए हैं उनकी जान को खतरा हो सकता है। लगातार जनता भी ये मांग कर रही है कि Kangana Ranaut को सुरक्षा देनी चाहिए, लेकिन Maharashtra सरकार उस पर आंख बंद करके बैठी हुई है। वो Maharashtra सरकार जो Rhea Chakraborty के लिए तुरंत किस तरीके से जो सुरक्षा बल है, यानी कि जो Mumbai police है, उसको वो तैनात कर देती है सिर्फ और सिर्फ Rhea Chakraborty के लिए। आखिर इतनी मेहरबानी Maharashtra सरकार की क्यों? और वहीं पर सुरक्षा को लेकर जब कंगना की बात कही जा रही है, यहां तक कि Kangana Ranaut के साथ BJP के नेता भी इस पर सवाल उठा रहे हैं कि आखिर क्यों Rhea Chakraborty को सुरक्षा दे दी जाती है और Kangana Ranaut को नहीं, क्योंकि Kangana Ranaut जिस तरीके से जो बॉलीवुड का गिरोह है, जो ड्रग्स पार्टियां होती हैं, कौन होस्ट करता है, कौन ड्रग्स सप्लाई करता है, इन सबको लेकर बड़े-बड़े खुलासे कर रहे हैं। और इस पर Ram Kadam जो BJP के नेता हैं, Maharashtra सरकार से उन्होंने मांग की कि कंगना को सुरक्षा दी जाए और उन्होंने ये कहा कि 100 घंटे और 4 दिन से ज्यादा हो गए, Kangana Ranaut Bollywood drugs mafia के साठगांठ का पर्दाफाश करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उन्हें सुरक्षा की जरूरत है। दुर्भाग्य से Maharashtra सरकार ने अभी तक कोई सुरक्षा नहीं दी है। लेकिन इस पर जो Kangana Ranaut का बयान आया है वो काफी चौंकाने वाला है। Kangana Ranaut को Mumbai police पर भरोसा नहीं है, बल्कि उन्हें Mumbai police से डर लगता है। Kangana Ranaut ने इस पर रिट्वीट करते हुए कहा है कि सर आपकी चिंता के लिए धन्यवाद, मुझे Mumbai में मूवी माफिया से ज्यादा Mumbai police से डर है। मैं हिमाचल सरकार या सीधे केंद्र से सुरक्षा चाहूंगी, कृपया Mumbai police नहीं। यानी कि Kangana Ranaut को Mumbai police का इतना डर है क्योंकि Mumbai police जिस तरीके से लापरवाही करती आ रही है और अगर हम देखें तो बड़े-बड़े ऐसे मामले हैं जिसमें Mumbai police पर ही सवाल उठ जाते हैं। अब Rhea Chakraborty ही मामले में आप देख लीजिए किस तरीके से Mumbai police Maharashtra सरकार के दबाव में जांच कर रही थी और उसके बाद कुछ भी निकलकर नहीं आ रहा था। और जैसे ही सीबीआई ने जांच शुरू की, बड़ी-बड़ी चीजें सामने आ रही थी, यहां तक कि बिहार पुलिस ने भी काफी हद तक चीजों को दिखाया था। लेकिन इसमें Mumbai police सवालों के कटघरे में खड़ी है। यहां तक कि Mumbai police के ऑफिसरों से भी पूछताछ सीबीआई कर रही है, क्योंकि पूरे मामले में अगर देखें पोस्टमार्टम रिपोर्ट से लेकर जिस तरीके से Mumbai police ने छुपाने का काम किया है और जो सुशांत सिंह राजपूत का विसरा था वो भी 80% खत्म कर दिया गया। यानी कि जब तक सीबीआई आए और कुछ भी सुशांत सिंह राजपूत के मामले में ना छोड़ा जाए, ऐसी साजिश रची गई थी। और उसमें सीधे तौर पर अपराधियों को अगर कोई बचाता है तो वो भी अपराधी होता है और तरीके से Mumbai police इसमें अपराधी है। तो Kangana Ranaut ने जिस तरीके से बड़े खुलासे किए हैं Mumbai police को लेकर, जो उन्होंने अपना डर दिखाया है, और इसी के साथ ही अगर देखें तो Rhea Chakraborty पर जिस तरीके से Maharashtra सरकार और Mumbai police मेहरबान है, सवाल यहां पर कई खड़े होते हैं। और Rhea Chakraborty जब पूरी तरीके से फंस चुकी हैं, वो सीबीआई पर अपना गुस्सा दिखा रही हैं, महिला पुलिसकर्मी को बुलाना पड़ा। वो Rhea Chakraborty जो इंटरव्यू में अपने आप को सती सावित्री साबित कर रही थी, ये दिखा रही थी कि वो निर्दोष हैं, आखिर वो सीबीआई के सवालों से इतनी डरी क्यों हुई है? क्या उन्हें गिरफ्तारी का डर सता रहा है? क्योंकि सीबीआई लगातार पूछताछ कर रही है और, और अब ऐसी भी खबरें आ रही हैं कि Rhea Chakraborty को गिरफ्तार भी किया जा सकता है, क्योंकि उनका जो व्यवहार है वो कॉपरेट नहीं कर रही है, लगातार उनके जो जवाब आ रहे हैं असंतोषजनक हैं, यानी कि जो जवाब उनको देने चाहिए थे वो नहीं मिल रहे हैं।
Rhea Chakraborty अभी भी सीबीआई से झूठ बोल रही थी और उसके बाद जब उन्हें सच बोलने पर मजबूर किया गया तो वहां पर उनका व्यवहार ही बदल गया, किस तरीके से चिड़चिड़ी हो गई वहां पर और वो सीबीआई पर ही चिल्लाने लगी। ये सारी चीजें दिखा रही हैं कि Rhea Chakraborty पूरी तरीके से फंस चुकी हैं और अपने आप को बचाने के लिए वो इस तरीके से कर रही हैं। लेकिन अगर देखें इस पूरे मामले में तीन दिन लगातार Rhea Chakraborty से पूछताछ हुई है और इन पूछताछ में Rhea Chakraborty से पहले दिन यानी कि शुक्रवार को जब पूछताछ हुई Rhea Chakraborty से, उस वक्त Rhea Chakraborty सफेद कपड़े में वहां पर पहुंची थी, लेकिन दूसरे दिन काले कपड़े में और आज भी वो काले कपड़े में पहुंची। और अगर देखें तो उनके पास सुरक्षा भी काफी है, जो जिस तरीके से वो पहले जाती थी वो चीजें भी बदल गई हैं। अब वो पहले आगे बैठकर जाती थी, अब वो पीछे बैठकर जाने लगी हैं। कई सारी चीजें बदल दी गई हैं, यानी कि Rhea Chakraborty को अब ये साफ तौर पर दिख रहा है कि अब वो बड़ी गुनाहगार जल्द ही साबित होने वाली हैं और इसीलिए वो अपने आप को बचाने की पुरजोर कोशिश कर रही हैं। और इसके पीछे से जो मुख्य आरोपी है, इसमें अभी तक अगर देखें तो Rhea Chakraborty है, लेकिन इसके पीछे भी जिस तरीके से ये कहा जा रहा है कि जिसे बचाने के लिए Maharashtra सरकार Rhea Chakraborty पर मेहरबान है, अब उन तक भी सीबीआई के हाथ पहुंचने वाले हैं और इसीलिए Rhea Chakraborty की लगातार मदद भी की जा रही है। तो इस मुद्दे पर आप भी अपनी राय रख सकते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।